महिलाओं के लिए बहुत एक सुकून वाला, सम्मान वाला एक बजट होगा। युवाओं के लिए भी एक आगे बढ़त वाला बजट है और गरीबों का और किसानों के लिए भी होगा। हमारे rajasthan के लोग जो हैं सम्मान से जीना चाहते हैं, गर्व से जीना चाहते हैं, उनको इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए। कि झटका मीट जो लेते हैं वो नहीं चाहते कि पशुओं के साथ में क्रूरता हो। लाइसेंस में भी मेंशन होगा, इसके साथ में दुकान के ऊपर भी लिखा जाएगा कि झटका मीट शॉप है या हलाल मीट शॉप है। सौर ऊर्जा में हम ऊर्जा, हम बिजली बनाकर हम अन्य राज्यों को हम देने वाला, यानी rajasthan लेने वाला प्रदेश नहीं, rajasthan देने वाला प्रदेश है। महापुरुष, दानवीर महापुरुष हुआ करते थे, उसी तरह rajasthan है वो ऊर्जा के मामले में भी आत्मनिर्भर rajasthan बनेगा। अंतिम पिछड़े व्यक्ति तक अगर विकास पहुंचाना है तो उसमें जन सहभागिता की आवश्यकता है।
आज हमारे साथ mayor saumya gurjar जी हैं, इनसे जानना चाहेंगे जिस तरह से rajasthan में कल का बजट आ रहा है और जनता में उत्साहित भी है, पार्टियों में उत्साहित है, क्या कहना चाहेंगे मैम?
निश्चित रूप से हमारी सरकार rajasthan के अंदर जब से बनी है बहुत अच्छा काम कर रही है और आदरणीय प्रधानमंत्री जी का जिस तरह चार जातियों, महिलाएं, युवा, किसान और गरीब, चार जातियों पर फोकस करके अंत्योदय के मिशन पर काम किया है, उसी अंत्योदय के मिशन पर हमारी rajasthan सरकार आदरणीय मुख्यमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में काम कर रही है। महिलाओं के लिए बहुत एक सुकून वाला, सम्मान वाला एक बजट होगा। युवा, युवाओं के लिए भी एक आगे बढ़त वाला बजट है और गरीबों का और किसानों के लिए भी होगा। और मैं यूँ भी कहना चाहती हूँ, और भी पिछली सरकार भी देखी है, जब हर बार बात करते हैं, चुनाव पास में आते हैं सौ यूनिट मुफ्त में देने वाली, तो हमारे rajasthan के किसान, हमारे rajasthan के वो लोग मुफ्त में नहीं चाहिए इनको। हमारे rajasthan के लोग जो हैं सम्मान से जीना चाहते हैं, गर्व से जीना चाहते हैं, उनको इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, उनको वो सारी चाहिए। जैसे अभी कुछ ही दिनों पहले हमारे यहाँ सोलर का एक बहुत बड़ी एक एग्जीबिशन लगी थी, उसमें भी बताया गया कि अब rajasthan सौर सौर ऊर्जा के मामले में बहुत आगे बढ़ रहा है और सौर ऊर्जा में हम ऊर्जा, हम बिजली बनाकर हम अन्य राज्यों को हम देने वाला, यानी rajasthan लेने वाला प्रदेश नहीं, rajasthan देने वाला प्रदेश है। जैसे यहाँ के महापुरुष, दानवीर महापुरुष हुआ करते थे, उसी तरह rajasthan है वो ऊर्जा के मामले में भी आत्मनिर्भर rajasthan बनेगा।
बिल्कुल, अगर हम जयपुर की बात करें, जयपुर में साफ़ सफाई को लेके आपकी क्या राय है, क्या होना चाहिए जयपुर की साफ़ सफाई को लेके? कि एक जयपुर पर्यटन का क्षेत्र भी है, ये आपका क्या विचार है?
जयपुर गुलाबी नगरी जयपुर पर्यटन का क्षेत्र है। इसके साथ में यहाँ गोविंद देव जी का, मोती डूंगरी गणेश जी का, तो ये धार्मिक नगरी भी है और इसको धार्मिक नगरी के रूप में भी माना जाता है। तो जयपुर में पर्यटन और बढ़े, इसके लिए लगातार शहरवासियों से सबसे ज़्यादा अपेक्षा करती हूँ, क्योंकि अभी मैं सिंगापुर वर्ल्ड सिटी समिट के अंदर भी भाग लिया रिसेंटली, ब्रिक्स प्लस एसोसिएशन, उसमें भी मैंने भाग लिया। वहाँ मैंने देखा कि जब तक शहर के लोग अपने शहर की स्वच्छता को अंगीकार नहीं कर करेंगे, तब तक कितनी भी कोई भी सरकारी एजेंसी हो वो काम नहीं कर पाएगी।
सरकारी नगर निगम अपना काम करे, उसके साथ में शहरवासियों का पूरा सपोर्ट होना चाहिए। नगर निगम अगर सुबह स्वच्छता अगर कर देते तो सार्वजनिक स्थान पर कचरा नहीं आना चाहिए। डोर टू डोर हम कचरे की गाड़ी अगर हर घर पर भेज रहे हैं तो फिर कचरा सार्वजनिक स्थानों पर नहीं आना चाहिए। तो शहरवासियों से भी निवेदन करती हूँ कि आप भी थोड़ा सा साथ में आइए, अपने जयपुर के लिए साथ में आइए, जिससे हमारा जयपुर है वो सुंदर बने, अच्छा बने।
बिल्कुल, कल आपने एक मीटिंग लिया था, जैसे मीट की दुकानों की बात की जा रही है, उनके लाइसेंस की बात की जा रही है, एक झटका मीट हो गया, हलाला मीट हो गया, तो ये आप किस रूप में देख रहे हैं? क्योंकि आप ये जो चर्चा है बहुत चर्चा का विषय बन रहा है।
देखिए, ये जन भावना का मुद्दा है और लगातार शिकायतें प्राप्त होती रही है। आवासीय कॉलोनी के अंदर भी मीट की दुकान खोल ली जाती है, लाइसेंस ले लिए जाते हैं, वहाँ रहने वाले तमाम कॉलोनी वालों का भी बहुत विरोध होता है, पर अब लाइसेंस दे दिया जा चुका है तो वो प्रक्रिया एक जटिल प्रक्रिया बन गई और उन तमाम उन शहरवासियों का ध्यान में रखते हुए, जन भावनाओं का ध्यान में रखते हुए कल की कार्यकारी समिति के अंदर प्रस्ताव लिया गया कि जो भी मीट की दुकानें हैं उनको संचालन है वो कमर्शियल पट्टा अगर दुकान का होगा तभी लाइसेंस दिया जाएगा, अन्यथा नहीं दिया जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि आवासीय रेजिडेंशियल सोसाइटीज़ या रेजिडेंशियल एरिया के अंदर इस तरह की दुकानें हैं, अब वो नहीं खुलेगी, नहीं चलेगी। और इसके साथ ही एक जन भावनाओं से जुड़ा हुआ एक बहुत एक सेंसिटिव मुद्दा भी था कि लोगों को ऐसा था कि कुछ व्यक्ति चाहते थे कि जो मीट वहाँ से परचेज करते हैं, जैसे मैं तो शुद्ध शाकाहारी हूँ, मुझे नहीं पता, पर वो ख़रीदने से पहले उनको चाहिए कि वो झटका मीट है या हलाल मीट है, क्योंकि झटका मीट जो लेते हैं वो नहीं चाहते कि पशुओं के साथ में क्रूरता हो, तड़फा तड़फा के मारा जाए। तो उनकी एक भावना थी कि आप ऐसा मेंशन होना मैंडेटरी है, तो हमारे लाइसेंस में भी मेंशन होगा, इसके साथ में दुकान के ऊपर भी लिखा जाएगा कि झटका मीट शॉप है या हलाल मीट शॉप है, जिससे जो भी आ, जो जो खरीदते हैं उनको भी स्पष्टता रहे कि ये झटका मीट शॉप है या हलाल है।
आप एक तरफ ग्रीन जयपुर, क्लीन जयपुर की बात किए, और कल मीटिंग में एक बात और आई थी, जो गार्डन है, जो पार्क हैं, वो किसी निजी लोगों के हाथों में देने की बात कर रहे हैं, तो इसको कितना सही होगा? क्योंकि पार्क को साफ़ सफाई को लेकर काफ़ी आप एक्टिव हैं, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, अभी जैसे मैंने कहा कि शहरवासियों से सफाई की अपेक्षा है, वैसे शहरवासियों के साथ में एक जन सहभागिता की अपेक्षा नगर निगम करता है। नगर निगम अगर अपना अपना अलग ही अगर बैठे रहेंगे, जनता के साथ में जुड़ाव नहीं होगा, तब तक वो विकास नीचे तक नहीं जाएगा। और विकास को हमें नीचे तक भेजना है, अंतिम पिछड़े व्यक्ति तक अगर विकास पहुंचाना है तो उसमें जन सहभागिता की आवश्यकता है। तो हम चाहते हैं कि हमारे नगर निगम के पार्क और सर्किल्स हैं, वो वहाँ शैक्षणिक संस्थान, हॉस्पिटल्स या अन्य कुछ संस्थाएं या विकास समितियाँ वो अगर गोद लेना चाहती है, जो चाहते हैं कि हमारा जयपुर हरा भरा रहे, सुंदर रहे, तो हम उनको आमंत्रित करते हैं, वो आइए। उनके संचालन की वजह से, उनके साथ की वजह से नगर निगम का आर्थिक भार तो कम होगा ही होगा, इसके साथ में मिलके एक शहर को अच्छा बनाने के लिए एक सकारात्मक पहल भी होगी।
अगर हम बात करें जिस नगर निगम को दो टुकड़ों में कर दिया कांग्रेस पार्टी ने, अगर यही अगर एक मेयर रहते तो क्या जयपुर में अच्छा काम होता?
देखिए, निश्चित रूप से ये जो विभाजन है, विभाजन अपने आप में बहुत ही दुर्भावनापूर्ण विभाजन है, जहां एक वार्ड 2000 वोटर्स का एक वार्ड है और कुछ वार्ड जो है 10 से 15,000 तक के वोटर्स का वार्ड है, यानी वो रेशियो भी 10-20% का अंदर नहीं है, वहाँ 70-80% का वेरिएशन है। तो इस तरह का नहीं होना चाहिए, क्योंकि उससे बोर्ड बनाने के लिए अगर कोई सरकार विभाजन करे तो वो दुर्भावनापूर्वक किया हुआ विभाजन है। अब मैं भी आदरणीय मुख्यमंत्री महोदय जी से, मंत्री जी से निवेदन करूंगी कि वो जयपुर को एक करें। जयपुर नगर निगम एक ही होना चाहिए, क्योंकि आम जयपुर, परकोटा और बाहर का जयपुर एक साथ में मिलकर जयपुर की विरासत और धरोहर को संजोना चाहता है।
बिल्कुल, मेरा एक आखिरी सवाल है कि जिस तरह से अभी बरसात का मौसम है, लाइटें हैं, पोल हैं, आपकी तरफ से बिल्कुल समस्या को पूरा किया जा रहा है और मिट्टी के कट्टों को लेके कितनी तैयारी है नगर निगम बरसात को लेकर?
देखिए, नगर निगम की जो व्यवस्थाएं होती है, जैसे बारिश के हमने आम सूचना भी दी कि भाई बारिश का मौसम है, इसमें कोई भी आप बिजली के पोल के पास में आप नहीं जाएं, कोई पशुओं को बांध देते हैं, ऐसी बातें बिल्कुल नहीं करें। आप थोड़ा सी सुरक्षा का इंतजाम खुद करें। और नगर निगम के अधिकारियों को भी सूचित कर दिया गया है, जो बारिश से पहले होने वाले जो व्यापक जो सुरक्षा के इंतजाम है उसको पुख्ता कर लिया जाए, क्योंकि बारिश है, हमें बारिश भी चाहिए और उसका समस्या भी उत्पन्न नहीं हो, दोनों ही चीज़ें चाहिए हमें। तो इसके लिए भी हम मिट्टी के कट्टों की व्यवस्थाएं हैं, कहीं भी जल भराव ज़्यादा हो जाता है उसके लिए मड पंप है और हमारे जोन स्तर के ऊपर भी इस तरह की सुरक्षा की व्यवस्था की गई है जिससे आम आदमी परेशान ना हो।
saumya gurjar थी जयपुर को लेके बिल्कुल एक्टिव हो चुकी हैं, क्योंकि विकास होना चाहिए जयपुर का। कृष्ण कुमार शर्मा के साथ हरनाम सिंह, पंजाब केसरी, जयपुर।